दोपहरी यहाँ का
<laughs> सच बताएं तो अच्छी लग रही है। <laughs> चश्मा पहनना पड़ रहा है लेकिन आ, है हवा में बात अलग है बहुत अलग बात है।
हवा में। लेखनी और साहित्य में क्या अंतर है जूही?
साहित्य मैं बोलूँगी मतलब आप जो लिख रहे हैं वो एक आपका एक एक्सप्रेशन है आपका एक भाव है वो शायद एक अंतिम चरण है आपकी सोच का। साहित्य सोच है। साहित्य है जो आपके व्यक्तित्व को, आपकी पर्सनालिटी को, आपके, आपकी आइडेंटिटी को इस हद तक टटोल सकता है। वो पावर, वो वो आ, जो उसमें आ, वो वो किसी और चीज़ में नहीं। इसीलिए शायद हमको डर लगता है राइटर्स को उस डेप्थ में लिखने से।
तो जब vickydonor लिखी तब ये डर लगा था कि क्योंकि ये आउट ऑफ नॉर्म्स जाके कुछ आप लिख रही थी, वो सोसाइटी में एक्सेप्ट होगा, लोग उसको किस नजरिए से देखेंगे, विरोध भी हो सकता है, कुछ हिस्से काटे भी जा सकते हैं, ये सब डर था आपके मन में?
बिल्कुल डर था। डर तो पहली बात ये भी था कि लिख पाएंगे या नहीं लिख पाएंगे, क्योंकि वो पहली फिल्म थी। तो सबसे बड़ा डर तो यही था कि लिखना आता भी है या नहीं आता। और उसमें भी ऐसा टॉपिक चुना, ऐसा विषय चुना जो आ, मुझे नहीं लगता कि शूजित सरकार के अलावा कोई और उसको डायरेक्ट करने की क्षमता रखता है। और हुआ भी ऐसा कि स्क्रिप्ट लिख लेने के बाद कई स्टैब्लिश एक्टर्स के पास लेके भी गए, पर नहीं उन लोगों ने हाँ बोली, क्योंकि उनकी हिम्मत नहीं पड़ी। यही मैं कहूँगी। और बहुत अच्छा हुआ कि उन्होंने मना करा, क्योंकि अगर वो मना नहीं करते तो हम डेस्परेट नहीं होते, तो हमें आयुष्मान खुराना नहीं मिलते। <laughs> और वो भी उतने ही डेस्परेट थे कि उन्हें कोई कहीं से फिल्म मिल जाए, वो रोडीज कर रहे थे बेचारे। तो हम दोनों का हाल सेम था
उनके लिए तो मील का पत्थर साबित हुई, it was a milestone in his career.
हम सबके लिए। यामी का करियर, मेरा फिल्म का करियर, आयुष्मान का करियर, कई लोगों का करियर उस फिल्म से शुरुआत हुआ की शुरुआत हुई है। तो आ, लिखते समय डर लगा कि ये किस टॉपिक पे लिख रहे हैं, और लिख लेने के बाद लेकिन ये समझ में आया कि ओह, विमेन राइटर हूँ मैं। <laughs> क्योंकि सबने इसी तरह के सवाल करे।
ये एक बड़ा लोगों के लिए डाइजेस्ट करना मुश्किल हो जाता है, औरत होके आपने ऐसी स्क्रिप्ट लिखी है, ये सोच कहाँ से आई, ये अचानक से ये अलग सा टॉपिक क्यों चूज किया, ये तो पुरुष प्रधान देश है, यहाँ पर एक महिला ऐसा लिख रही है, सब सुन रही होंगी ना आप?
वो एक हाँ। हाँ, हाँ, बहुत बहुत ऐसे सवाल हुए। और स्पेशली अभी देखिए आठ मार्च आ रहा है, फिर से वो एक इंटरव्यूज की लहर आती है कि औरत हो के आपको कैसा लगता है bollywood में, या वुमेन राइटर हैं आप तो क्या दिक्कतें आती हैं, वो सब अलग है।
नहीं, उस चीज से अब मुझे लगता है कि थोड़ा सा आगे हम निकल गए हैं।
नहीं नहीं, कुछ अभी कई ऐसे अभी भी हैं, कहीं भी हैं ऐसे मेंटल ब्लॉक्स, लेकिन कोई बात नहीं, उनका भी टाइम आएगा, वो निकलेंगे वहाँ से।
हैं मेंटल ब्लॉक्स।
लेकिन आ, ये बताओ मैंने यहाँ कि आप जब लिख रहे हो, आप लेखक हो या लेखिका हो, जो भी हो, आ, आपका जो जेंडर है, आपका जो आ, आप मेल हैं या फीमेल हैं, उसका कोई उससे कोई लेना देना नहीं होता, क्योंकि जो दिमाग है, जो सोच है, वो न्यूट्रल है। सोच का कोई जेंडर नहीं है, आपके दिमाग का, आपकी बुद्धि का कोई जेंडर नहीं है, आपकी सेंसिटिविटी का कोई जेंडर नहीं है। एक आ, अगर आपको याद हो, गाइड फिल्म थी, आर के नारायण ने लिखी थी,
शादीशुदा महिला को इश्क हो जाता है।
हाँ, लेकिन ले, लेकिन उस ज़माने में 1960s में किसी आदमी के लिए इतनी सेंसिटिविटी से लिख पाना एक औरत का कैरेक्टर, एक औरत के लिए, ये बहुत बड़ी बात है।
और इश्क के लिए कुछ भी कर गुजरने।
तो ऐसा नहीं है कि आ, मैं औरत हूँ तो मुझमें सेंसिटिविटी ज़्यादा है और कोई आदमी है तो वो ऐसे ही कुछ भी लिख देगा, नहीं समझ पाएगा आ, किसी औरत के जहन में क्या चल रहा है। ऐसा नहीं है। अगर आप सेंसिटिव हैं तो आपका जेंडर कोई मायने नहीं रखता है।
एक और नॉर्म आपने तोड़ा, और इस सवाल के साथ मेरा एक और सवाल भी जुड़ा रहेगा। पीकू फिल्म में एक फादर की सेल्फिशनेस दिखाई देती है कि कैसे वो अपनी बेटी की शादी ही नहीं होने देना चाहता है, उसको अपने पास रखना चाहता है। ये कहता है कि वहां जाके क्या करोगी, किसी और आदमी का ध्यान रखोगी, इससे अच्छा मेरा ही रखो। ये जब लोगों ने देखा ना तो उन्होंने उन्हें लगा अरे ये कैसा पिता है जो अपनी बेटी की शादी नहीं चाहता। vickydonor में भी जो जिस स्क्रिप्ट की हम चर्चा कर रहे हैं, कभी आपसे डायरेक्टर ने कुछ ऐसी चीजें स्क्रिप्ट में बदलाव करने के लिए कहा और आपने अपना स्टैंड लिया कि नहीं ये नहीं हो सकता, ऐसा हुआ है आपके साथ?
नहीं, आ, मैं बोलूँगी मैं काफ़ी उस डिपार्टमेंट में लकी रही हूँ कि मतलब खुशकिस्मती रही है कि मैंने अब तक जिन लोगों से भी काम कर, जिन लोगों के साथ भी काम करा है, चाहे वो एडवर्टाइजिंग में हो चाहे फिल्म में हो, ऐसे मौके आए नहीं क्योंकि मैं आ, वक्त लेके लिखती हूँ, जल्दबाजी में कुछ नहीं लिखती हूँ। तो हर पहलू सोच समझ के ठोक बजा के, जो अगर एक खाली हाँ भी लिखा है वहाँ, तो इसलिए लिखा है हाँ कि वहाँ पे एक लंबे चौड़े सेंटेंस की ज़रूरत नहीं है, और उसका तर्क है मेरे पास कि क्यों ऐसा नहीं करा। हर चीज़ बदली जा सकती है, लेकिन ना बदलने की वजह है। और खुशकिस्मती है कि अभी तक ऐसे मौके आए नहीं। लेकिन vickydonor में या पीकू में, जैसे आपने कहा कि वो फादर इतना सेल्फिश क्यों है,
मुझे तो वो डायलॉग नहीं भूलता है जो अमिताभ बच्चन बोलते हैं डाइनिंग टेबल पर कि क्या करोगी जाकर, क्यों जा रही हो।
हाँ। जी, हाँ, क्यों जा रही हो। लेकिन आ, आ, उसी आ, सीन में उन्होंने एक बहुत ज़रूरी बात बोली है कि शादी का एक पर्पस होना चाहिए। तो कहने के लिए यस सेल्फिश है वो, और आ, ए, मतलब सरफेस लेवल पे देखा जाए तो टिपिकल you know problems हैं उनकी एक एज रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम्स होती हैं उतनी ही प्रॉब्लम्स हैं जिसका वो बहुत बतंगड़ बना देते हैं कि मतलब जब रिपोर्ट आई और कुछ भी नहीं निकला तो ये बहुत बड़ी बात है। अरे कुछ क्योंकि हमारे उसमें रहता है ना कि अगर टेस्ट करवाए तो कुछ तो निकले। कुछ नहीं निकला में उनका मुँह लटक जाता है क्योंकि वो हाइपोकॉन्ड्रियाक है उनको लगता है कि ज़रूर मुझे ये बीमारी है वो बीमारी है। लेकिन पीकू को शादी नहीं करने देने का जो एक सरफेस लेवल पे है वो ये है कि हाँ वो सेल्फिश है। लेकिन अगर आप उसकी लेयर्स पे जाएँ उसमें और नीचे उतरें तो वो नहीं चाहता कि पीकू किसी भी ऐसे ही जने से शादी कर ले जिससे पीकू की अपनी जो आइडेंटिटी है पीकू का अपना जो व्यक्तित्व है वो ना बचे। वो ये कहता है कि शादी का पर्पस होना चाहिए बिना पर्पस के शादी यूजलेस है और ये बहुत बड़ी बात है।
ये कैरेक्टर इंस्पिरेशन जूही कहाँ से लेती हैं? ये जीवंत उदाहरण आते हैं आपके लाइफ में, उनसे कई बार हो जाते हैं लेखक इंस्पायर, किसी के घर गए वहां पर ऐसे ही दिखाई दे रहा है, उससे कई बार कैरेक्टर ड्रॉ हो जाता है। कई बार आप सोचते हैं कि नहीं मुझे यही लिखना है,
नहीं आ,
और न्यूट्रलाइज कैसे करते हैं आप? मतलब जो आपने कहा ना कि आ, वो चाहता भी है और नहीं भी चाहता है, लेकिन चाहता है कि उसकी लड़की जो है वो अच्छे किसी पर्पस से शादी करे, तो ये न्यूट्रलाइजेशन हुआ ना थोड़ा सा।
ये ये न्यूट्रलाइजेशन हुआ लेकिन वो आ, क्या होता है कि हम लोग जब आम ज़िंदगी में लोगों से मिलते हैं तो जितना दिख रहा है उत, उतने को ही अब्जॉर्ब कर लेते हैं उसी पे जजमेंट दे देते हैं। हम आपसे जो बात कर रहे हैं हमें लगेगा आप शायद इतनी ही हैं या हम बस इतने ही हैं जो बोल रहे हैं। लेकिन हर सोच के पीछे कई और विचार हैं कई और लेयर्स हैं और ज़रूरी है कि हम इतना वक्त बिताएँ लोगों के साथ समझें उनको बजाय जजमेंट देने के।
लेयर्स हैं,
एक राइटर के लिए समझने समझना ज़्यादा ज़रूरी है जजमेंट ज़रूरी नहीं है। तो मैंने भास्कर को सिर्फ़ समझने की कोशिश करी उसके ख्यालों को समझने की कोशिश करी और जब एक पिता के बारे में आप सोचेंगे तो मुझे नहीं लगता कोई भी पिता इतना सेल्फिश हो सकता है। देखने में भास्कर बिल्कुल एक अव्वल दर्जे का आदमी लगता है सेल्फिश लेकिन क्या वो लोग होते हैं हाँ।
नहीं, भिन्न भिन्न प्रकार के लोग होते हैं इस दुनिया में, आप ये नहीं कह सकते कि ऐसा नहीं होता है वैसा नहीं होता है।
नहीं नहीं होता है लेकिन मैं एक उस मतलब जो जो जना जैसा भी है हम अगर उसको समझने की कोशिश करें तो हम शायद उसको आ, मतलब राइट ऑफ़ नहीं करेंगे हम लोगों को कहने का मतलब ये है।
पर वो पहले पार्ट का जवाब आपने नहीं दिया कि ये इंस्पिरेशन कहाँ से आती है कैरेक्टर्स की, क्योंकि यूनिक कैरेक्टर्स होते हैं। आप जिन जिन फिल्मों में लिख रही हैं, और अभी मैं आपसे ये भी सवाल करूंगी कि करेंटली आप क्या लिख रही हैं, लेकिन जो आपको ख्याति दिलाते हैं, vickydonor हो, पीकू हो, इनका सबका कहाँ से आपको ये?
सी कुछ तो क्या होता है कि आप जैसे फिर से बोलूँगी, ज़िंदगी में कभी कहाँ कब किससे मिले, किसी की कौन सी बात रह गई दिमाग में, और फिर ज़रूरी नहीं है कि आप वही सब कुछ जिससे आप मिले वही आपने सारा कुछ लिख दिया। वो एक एक जिसे कहते हैं ना, एक सीड मिल गई आपको। एक पच्चीस साल पहले किसी से अगर मिले और उसकी कोई एक, उसका कोई एक अंदाज आपको याद रह गया, उसकी कोई हरकत आपको याद रह गई, बस उतना काफ़ी और फिर वहाँ से आप उसको डेवलप करना शुरू कर देते हैं। अच्छा अगर वो ऐसे नहीं ऐसे बोलता, ऐसे नहीं ऐसे बोलता, ये नहीं ये करता, ऐसे चलता, ऐसे खाता, ऐसे बैठता, ऐसे सोचता, वो वहाँ से एक, एक आपको सीढ़ी मिल जाती है चढ़ने के लिए। वो ज़मीन है जिसके ऊपर फिर आप बिल्डअप करना शुरू कर देते हैं। एज it is कोई मिल जाए जिसको आप छाप दें कहानी में, नहीं ऐसा तो नहीं होता, लेकिन फिर भी इंस्पिरेशन अपनी लाइफ से, अपने आसपास के,
और वैसे भी ढाई घंटे दो घंटे की अमूमन फिल्म होती है, उसमें ऐसा तो नहीं हो सकता कि आप एक ही, हाँ ऐसा नहीं होता है।
सब कुछ अपने ही बारे में लिख दें, ऐसा नहीं होता। <laughs> ऐसा नहीं होता है।
और कई बार थॉट्स ब्रेक भी होती हैं, पता चला आप सोच के कुछ बैठे थे, बाय the time वो स्क्रिप्ट पूरी होने का है आपको लगा नहीं ये ठीक नहीं है, इसमें थोड़ा बदलाव होना चाहिए। कुछ कह रही हैं आप? I can not hear you. आप आगे या तो या तो अपना क्वेश्चन पहुंचा दीजिए तब मैं सुन पाऊंगी। स्ट्रॉन्ग फेमिनिस्ट रोल्स को आप कैसे अपने कैरेक्टर्स में uh, जोड़ती हैं?
स्ट्रॉन्ग फेमिनिस्ट रोल्स, मुझे लगता है कि औरतों से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग और एम्पावर्ड कोई जना है ही नहीं। मौका नहीं मिल पाता है उनको अपने आ, अपनी उस आ, हिम्मत को दिखा पाने का, लेकिन आप अपने आसपास देख लीजिए, और ये मेरे लिए तो मतलब आ, जो आई ओपनर रहा है वो ये है कि बॉम्बे में जब आप रह रहे हैं, हम सोचते हैं कि हम बड़ी मेहनत कर रहे हैं, ऑफिसेज में जा रहे हैं और मल्टीनेशनल कंपनीज में बात रह रहे हैं, मीटिंग्स कर रहे हैं, बहुत ही हेक्टिक लाइफ लीड कर रहे हैं, या पीकू की लाइफ देखो कितनी टफ लाइफ है, लेकिन औरतों की लाइफ कहीं ज़्यादा टफ है और मैंने उस चीज़ को ऑब्जर्व करा है और मुझे लगता है जी।
मेरा बड़ा मन है ये सवाल पूछने का जूही आपसे। आपके साथ होता है ऐसा, आप बॉम्बे में हो, लोग आपसे मिल रहे हैं, कई लोग पहली बार भी मिलते हैं, अच्छा आप लखनऊ से हैं, ऐसा होता है आपके साथ? हाँ, विद एन एक्सक्लेमेशन मार्क, अच्छा आप लखनऊ से हैं?
<laughs> बहुत अच्छा लखनऊ से, जैसे मतलब कहीं आ जाए अब घर अजूबा <laughs> एक निकला है।
हाँ, बहुत छोटे शहर से, बड़ा ही
हाँ हाँ हाँ, नहीं नहीं, ये भी होता है लखनऊ के बाद साइलेंस है कि कहाँ है, है कहाँ, ऐसा भी है, आज भी ऐसा होता है।
साइलेंस आ जाता। और आप जैसी तो बहुत ही कम लेखिकाएं हैं जिन्होंने अपना नाम बनाया है bollywood में, और इतने दो आपकी जबरदस्त हिट फिल्म्स रही।
किसी ने नहीं, इंडस्ट्री में एक्चुअली लखनऊ बहुत अच्छे से जानते हैं लोग, क्योंकि थैंकफुली मुझसे पहले कई धुरंधर एक से एक आए हैं, ले, ले, हाँ हाँ हाँ, नाम कमाया है ये ये हाँ हाँ, शायद शायद पता नहीं।
नहीं, लखनऊ नहीं, लखनऊ से लड़की है और उसने नाम कमाया है, ये अपने आप में एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है। शायद हाँ नहीं बोला आपने। खैर, डायलॉग और स्क्रिप्ट लिखने में मतलब कहानी लेखनी में दोनों में से आपको क्या पसंद है? मतलब it's just like एक बच्चा चुनना बड़ा मुश्किल होता है, लेकिन
एक एक दूसरा नहीं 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 चुन सकते हैं क्योंकि दोनों एक दूसरे पे इतने ज़्यादा निर्भर हैं। कहानी का कोई मतलब ही नहीं, कहानी आपकी आगे बढ़ रही है, सिर्फ खाली प्लॉट से नहीं बढ़ रही है, उसके जो सीन्स हैं उससे नहीं बढ़ रही है। मैं आपके साथ क्या बात कर रही हूँ उस हिसाब से जो कैरेक्टर निकलता आ रहा है, अगले सीन में वो क्या बोलेगा और फिर क्या बोलेगा, ये बहुत ज़्यादा तो क्या होता है कि एक्चुअली ये बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा आपने, क्योंकि कई बार आ, आ, हाँ हाँ हाँ।
ये मेरी जिज्ञासा है क्योंकि आप जब
जब लिखती हूँ मैं मैं स्टोरी, स्क्रीन प्ले, डायलॉग्स एक मतलब ये तीनों एक दूसरे से जुदा नहीं है। ठीक है, स्टोरी एक बेसिक मैं बोल सकती हूँ कि अलग है, लेकिन स्क्रीन प्ले और डायलॉग्स वो एक दूसरे पे बहुत ज़्यादा निर्भर करते हैं। आपकी कहानी आगे बढ़ेगी नहीं अगर आपको ये नहीं पता कि आपके कैरेक्टर्स सोच क्या रहे हैं, कह क्या रहे हैं, बात क्या कर रहे हैं, अगली उनकी क्या लाइफ, उनकी लाइफ में अगला ऐसा क्या होने वाला है, वो आपको कैसे पता लगेगा जब तक आप उस कैरेक्टर को, उस इंसान को पूरे अच्छे से अंदर तक अंदर तक नहीं जानते हो। वो आप तभी जानेंगे जब आप उसकी बात सुनेंगे।
और पर डायलॉग्स तो एक फ्लो में ही लिखने होते होंगे ना, उसमें बहुत लंबे लंबे ब्रेक्स नहीं हो सकते हैं।
डायलॉग्स या नहीं हो सकते, बिल्कुल नहीं हो सकते।
और लेखनी में तो फिर भी थोड़ा बहुत ब्रेक हो जाता होगा, कई बार टूट जाती है लय, कई बार फ्लो नहीं रहता है, कई बार कुछ ऐसा हो जाता है जिससे वो थोड़ी देर के लिए बंद हो जाता है, फिर चालू होता है।
नहीं, लेकिन मैं यही बताना चाहूँगी कि मैं दोनों को अलग अलग नहीं लिखती हूँ, मैं साथ में ही लिखती हूँ। अगर जो प्रोजेक्ट्स होते हैं तो कई लोग चाहते हैं कि एक बार एक बेसिक स्क्रीन प्ले लिख लो, लिखनी कर लो कि भाई बेसिक शॉर्ट ब्रेक डाउन क्या होगा, इस सीन के बाद क्या है, फिर क्या है, तो वो मैं नहीं लिख पाती हूँ क्योंकि मेरी कहानी तो आगे बढ़ेगी ही नहीं कैरेक्टर्स के बिना, उनको सुने बिना, उनसे कुछ कहलवाए बिना मैं आगे नहीं बढ़ सकती हूँ। मेरे लिए वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, पूरी फिल्म के प्लॉट से ज़्यादा ज़रूरी लोग हैं वो मेरी फिल्म के, जो आ, मेरे अपने, मुझे लगता है जीते जागते इंसान हैं, हाड़ मांस हड्डी खून सब है उनमें। तो वो कहने के लिए भास्कर एक फिल्म का कैरेक्टर है या पीकू कैरेक्टर है या विकी है या आशिमा या बीजी, मेरे लिए तो वो एकदम जीते जा, जागते इंसान है। और वो जिस दिन से उनका नाम मेरे दिमाग में आ जाता है, जिस दिन से शूली, मुझे पता चला कि शूली है, उस दिन से ये क्लियर हो गया था कि शूली ऊपर से गिर के ही उसके साथ होगा जो भी होगा, क्योंकि शूली फूल है, हर रात हर श्रृंगार का फूल पेड़ से गिरता है।
जब गुलाबों सिताबों के लिए आप आई शहर में, कैसा रहा अनुभव?
जी,
मतलब तब लगा कि हम अपने ही शहर में, अपने ही घर में शूट कर रहे हैं और
ऑनेस्टली मतलब आ, मन में ना एक एक आ, बहुत ही आ, सुकून वाली फीलिंग थी कि कुछ कम, एक तो नहीं कंफर्ट यस, लेकिन एक होता है ना कि आपने इस शहर से इतना कुछ लिया है, मतलब उसका हिसाब लगाना मुश्किल है, उसका कोई भी आ, मतलब मैं बयां ही नहीं कर सकती हूँ।
कंफर्ट लेवल बढ़ जाता।
और I am sure this is आपके लिए भी इस तरीका ये सेम है, जो भी जना मतलब जिस भी शहर को बिलोंग करता है आप नहीं बता सकते, उसका कोई मापदंड नहीं है कि हमने क्या लिया यहाँ से, इस शहर ने हमको क्या सिखाया, क्योंकि हर दिन, हर रात, हर समय सोते जगते उठते बैठते आप यहीं का हिस्सा हो, ये शहर आपके अंदर इतना ज़्यादा है कि मैं नहीं कर सकती।
मेरे लिए भी ये लागू होता है।
लेकिन जब यहाँ आके फिल्म शूट करी तो मन में एक शांति थी कि आज इस काबिल बनाया इस शहर ने कि वापस आके यहाँ का सीखा यहीं पे दे पा रहे हैं।
जब आप इस शहर से जा रही थी, क्योंकि मेरे साथ ये हुआ है, तो लोगों ने कहा यहाँ से जाने की क्या ज़रूरत है, सब कुछ तो है यहाँ, यहाँ से आप लिख भी सकती थी, यहाँ से अगर आप फर्दर स्टडीज भी कर सकती थी, सब कुछ है यहाँ पर।
हम्म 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 हम्म
लेकिन फिर भी जब जा रही थी तो लोगों ने पीछे से ऐसे स्ट्रिंग्स पुल की होंगी, पुल होगा मत जाओ, बाहर की दुनिया बहुत ख़राब है, लखनऊ में बड़ा कंफर्ट है, यहाँ तो घर है, यहाँ से सब कुछ आप रहकर अपने घर के कंफर्ट जोन में कर सकते हैं।
हम्म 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 हम्म।
फिर वो कंफर्ट जोन छोड़कर जूही क्यों गई?
क्या होता है, एक वो उम्र भी होती है कि आपको लगता है कि ये तो है ही, और आप ये सोचते थोड़ी हैं कि आ, एक ऐसा समय आएगा कि आपको यहाँ वापस आने के लिए बड़े प्लान्स बनाने पड़ेंगे या दो दो तीन तीन साल छः छः साल निकल जाएंगे और आप वापस नहीं आएंगे। जैसे घर के घर में पेरेंट्स होते हैं, माता पिता होते हैं, ये तो है ही हैं, फिर भी आप और नए लोगों से मिलते हैं, उनसे रिलेशंस होती हैं, आप अपने दोस्तों में ज़्यादा इन्वॉल्व हो जाते हैं और घर घर के लोग तो हैं ही, वो कहाँ जाएंगे। तो लखनऊ शायद वही घर का जना है जो है और दुनिया है बाकी लोग, लेकिन लखनऊ ने खींचा नहीं कभी, लखनऊ ने जाने दिया क्योंकि पता था कि लखनऊ के वो कहाँ जाओगे जाओगे नहीं नहीं जाके नहीं रहेंगे, जाओगे जाओ लेकिन आओगे तो यहीं, और ये हुआ भी,
मानेंगी नहीं, जाकर ही रहेंगी, आओगे तो यहीं, तो रिटायरमेंट प्लान्स यही हैं आपके?
आओगे तो यहीं। मैं लखनऊ मतलब नहीं, मतलब खून में से निकल थोड़ी सकता है लखनऊ।
खून में से नहीं निकल सकता लखनऊ। और ऐसी जगह पर हम बैठे हैं जूही, जहाँ पर पहली दफा हम भी आए हैं, क्योंकि अक्सर हमने इस अंबेडकर उद्यान को बाहर से देखा है, लेकिन यहाँ इतने बड़े आयोजन में इस मंच पर बैठकर एक नामचीन शख्सियत का इंटरव्यू करेंगे, ये कभी नहीं सोचा था।
यहाँ मैं पहली दफ़ा आई हूँ और आ, जितनी बार बिल्कुल भी नहीं, मतलब
आपने सोचा था आप यहाँ मेरे साथ रूबरू होंगी और अंबेडकर उद्यान के अंदर हम sahitya aaj tak कर रहे होंगे?
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। लग रहा है कि अभी बस उठ के कपूरथला जाना है या हजरतगंज जाना है, क्योंकि वही जैसे बोलते हैं कहावत होती है ना, मुल्ला की दौड़ मस्जिद तक, तो जब तक हजरतगंज
<laughs> मस्जिद तक। तो जब जूही यहाँ आती हैं तो जूही कपूरथला, मतलब पहला ही आपका जो मतलब स्थान निकला वो कपूरथला, वहीं वहीं की आप लग रहा है।
कपूरथला निकला, कुछ कुछ रिट्स रिट्स के लड्डू, बस बूंदी के लड्डू, रिट्स के बूंदी के लड्डू।
रिट्स के लड्डू खाएंगी, ठीक है, रिट्स रिट्स के लड्डू आपके लिए मंगवा देंगे। खैर,
<laughs> लेकिन आ, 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 बहुत बदल गया है ये शहर, लेकिन फिर भी पुराना वाला लखनऊ, यादों वाला लखनऊ है है।
नहीं, मैं कल एक एक शख्सियत का इंटरव्यू कर रही थी, उनका कहना था बहुत बदल गया है लखनऊ, मतलब पुराने लखनऊ में भी आप जाएंगे ना, वहां पर भी आपको बहुत सारे बदलाव दिखाई देंगे।
हम्म।
तो वो बहुत खुश नहीं थे इस नए लखनऊ से।
नहीं नहीं, मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि मुझे ये लगता है कि पूरी दुनिया तरक्की कर रही है तो हमारा शहर क्यों नहीं करे, क्योंकि क्या है कि आ, और और चलती
नहीं, उनको इस बात से वो था कि सोशल फैब्रिक लखनऊ का बदल रहा है, जो यहाँ का, जो यहाँ की रूह थी वो बदल रही है, लोगों का टेस्ट बदल रहा है, जो पहले का खान पान था, पहले का पहनावा था, पहले की बहुत सारी ऐसी चीजें जो अब आधुनिकता ने उसको जो है पूरी तरह से खत्म।
नहीं, ये अकेले लखनऊ के साथ नहीं है तो सब जगह हो रहा है, लेकिन फिर भी ये ज़रूरी है क्योंकि एक एक वो मंथन होता है। ज़रूरी है कि लोग उस चेंज से, उस बदलाव से गुजरें ताकि उन उनके पास एक वो तो होना चाहिए, एक, एक कंपैरेटिव पॉइंट तो होना चाहिए कि, कि क्या क्या था, क्या है, क्या होगा। और ये चेंज जो हमारे टाइम में जिस जब हम थे यहाँ पे, तो शायद हमारे बड़ों ने भी तब यही सोचा होगा, अरे शहर तो बदल गया, ये वो शहर नहीं रहा। और ये जनरेशन्स यही बोलेंगी, हर आने वाली पीढ़ी यही कहेगी कि ये वो नहीं रहा जो था, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं ये वो रहेगा। बहुत मुश्किल है।
कभी आप लखनऊ के बारे में भी लिखिए ना।
Gulabo Sitabo तो पूरी यहीं पे लिख दी।
नहीं, मतलब वो तो आपने फिल्मी अंदाज में लिखा, वो आप उसको किसी किताब में लिखिए, किसी ऐसी जगह लिखिए जो हमेशा के लिए वो धरोहर बन जाए लखनऊ के लिए।
जी हाँ, कभी देखिए ऐसा कुछ
ऐसा नहीं है, मतलब विचार है आपके मन में या फिर आज ही एक,
नहीं नहीं ऐसा नहीं है, मतलब आ, क्योंकि लखनऊ के लिए नहीं नहीं लख, लखनऊ की इतनी यादें हैं और इतना कुछ है लखनऊ के बारे में लिखने के लिए या अपने उस जीवन के बारे में लिखने के लिए।
देखिए किताबें तो हमेशा रह जाती हैं जूही।
कई बार ऐसा लगता है कि वो जाना ही अलग था, अब जो हैं और तब जो थे, कई बार लगता है वो तो कुछ और था, वो कुछ और ही समय था, वो कुछ और ही टाइम था, वो कोई और ही मोहल्ला था, वो लोग ही कोई और थे, कहाँ गए वो लोग। लेकिन आ, शायद अभी उतनी हिम्मत ही नहीं जुटा पा रहे हैं, क्योंकि क्या होगा ना कि आ, अंदर तक बहुत ज़्यादा गहराई में जाके रहना पड़ेगा कई समय के लिए, मतलब काफ़ी समय के लिए, और आ, उतनी गहराई में जाने में
नहीं, कितने परसेंट आप मुंबई वाली हो गई हैं?
कितने परसेंट ये कह देते हैं कि बाजू में रखा है <laughs> वहाँ दाएं बाएं नहीं बोलते <laughs> दाएं बाएं नहीं बोलते, वहाँ समझ में ही नहीं आएगा कि दाएं मतलब नहीं, वहाँ की रोज़मर्रा में तो बोलना ही पड़ता है, क्योंकि अगर आप बोलेंगे कि दाएं में है
बाज दाएं बाएं नहीं तो भाषा में आ गई है मुंबई। नहीं देखिए, एक होता है, अब मेरी भी हम वाली भाषा नहीं रही है, लेकिन
नहीं, लखनऊ के लोगों से या यूपी के लोगों से बात करते हैं तो वापस आ जाती है वाली भाषा।
आ जाती है।
हाँ हाँ बिल्कुल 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 आ जाती है। लेकिन अगर आप बॉम्बे में रह रहे हैं तो फिर समझदारी यही है कि जहाँ जैसा काम चले वहीं पे बोल दो वैसे।
अभी आप फिलहाल किस प्रोजेक्ट पर काम कर रही हैं? एक चीज आपको बताना चाहेंगे, जूही अब डायरेक्शन के क्षेत्र में कदम रख रही हैं, तो डायरेक्शन की ओर ये आगे बढ़ेंगी, अब सिर्फ लेखिका या फिर डायलॉग राइटर तक सीमित नहीं है। और जैसा कि सभी चाहते हैं कि पंख इतने बड़े फैलें कि आसमां भी कम पड़ जाए, तो वहाँ का आसमां भी आपके लिए काफ़ी पड़ रहा है या फिर और आगे डायरेक्टर से भी और आगे क्या सोचा है आप?
नहीं नहीं, सोचा नहीं है और डायरेक्टर बनने के लिए भी नहीं सोचा था, लेकिन कई बार क्या होता है कि कुछ कहानियाँ ऐसी होती हैं और ये ऐसे पहले लोगों को बोलते सुना था और समझ में नहीं आता था कि ऐसे कैसे हो सकता है कि भाई एक कहानी ऐसी आई जिसको लगा कि ये तो हम ही करेंगे और कोई और नहीं करेगा, पर ऐसा ही हुआ। और पर ऐसा नहीं है कि और नहीं लिख रहे, बाकी लोगों के लिए नहीं लिख रहे, लेकिन एक कहानी ऐसी मिली है जिसमें लग रहा है कि ये ये किसी और के लिए नहीं है, ये हमारे लिए है।
बताएंगी नहीं आप?
नहीं, उसको तो उसमें तो अभी माथापोड़ी करनी बाकी है। <laughs>
लेकिन जूही, और बहुत सारे हमारे यहाँ पर दर्शक और श्रोता ऐसे आते हैं, वो हमेशा पूछते भी हैं और हम भी पूछना चाहते हैं कि जब भी आपका कोई काम उसकी सराहना होती है, नेशनल अवार्ड मिलता है, उससे आगे भी कुछ होता है या फिर नेशनल अवार्ड अपने आप में एक परिपूर्ण है और संतुष्टि हो जाती है?
सी, नेशनल अवार्ड मिलना है बड़ी बात है, क्योंकि आ, हमारे लिए नहीं, मतलब ये सोच पाना नहीं, सोच पाना कि ये सोचना कि किसी ने आपके काम को, आपके विचारों को आ, इतना सराहा, इतना तवज्जो दी, इतना इतनी इम्पोर्टेंस दी कि उन्हें लगा कि आप ये नेशनल अवार्ड के लायक आप लिखती हैं। ये उनकी आ, मतलब क्या बोलूँ मैं, ऑब्वियसली I am indebted बोलूँगी मैं, लेकिन आ, लिखते समय आदमी ये अवार्ड वगैरह ये सब सोच के नहीं लिखता है, ना ये सब अवार्ड सोच के लिखने बैठता है। ये मिले ठीक है, बहुत अच्छी बात है, शेल्फ पे रख दिए गए, लेकिन रोज़ में दिमाग में ये सब नहीं आता कि हमको तो भाई नेशनल अवार्ड मिला या फिल्म फेयर मिला या ये या वो, क्योंकि उससे आप लिख नहीं पाएंगे। लिखने के लिए तो सिर्फ आपको सोच ही चाहिए, आपको एकांत ही चाहिए, इन सब चीज़ों से आप अपना दिमाग दूर रखें तो ये अच्छा है। वो बैठ ले, वो बैठ के लिखेंगे तो नहीं लिख पाएंगे। वो हो गया, बहुत अच्छी बात है, हो गया, लेकिन आ, वो और मिले इसलिए लिखें नहीं। नहीं, हाँ, बिल्कुल भी नहीं।
ये सवाल तो मैंने किसी एक फॉर्म में पूछा ही था कि जब यहाँ से मूव आउट कर रही थी तो लोगों ने कहा भी होगा कि यहीं से लिख लो।
हाँ, नहीं नहीं, आज तो आजकल के टाइम में तो बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आ, पिछले दो ढाई साल में लॉकडाउन में स्पेशली सभी कुछ जूम पे हुआ है, सभी मीटिंग जूम पे हुई हैं, लोगों ने डिस्टेंट बैठ के शूटिंग भी कर ली है, एडिटिंग हो गई, कलरिंग हो गई फिल्म की, तो ऐसा तो बिल्कुल ज़रूरत नहीं है अब कि आप, लेकिन क्या होता है कि एक माहौल होता है जब आप फिल्म के सेट पे होते हैं, एक एनर्जी होती है, क्रिएटिव एनर्जी होती है, और उस एनर्जी में रहना आ, किस हद तक, मतलब कहाँ तक आपकी सोच सोच को असर करेगा, चेंज करेगा, वो मैं आपको एक्सप्लेन नहीं कर सकती, क्योंकि बहुत ज़बरदस्त एनर्जी होती है, वो जो ऊर्जा है उस समय की।
आप एनवायरनमेंट बोल रही हैं जो वहाँ पर जिस तरह का, वो यहाँ क्रिएट नहीं हो सकता है किसी तरह।
हाँ जो जो क्योंकि नहीं हो सकता, क्योंकि मतलब आप अपने घर में अकेले बैठ के लिखेंगे, कहीं भी आप बैठ के लिख सकते हैं, लिख कहीं पे भी सकते हैं, लेकिन जब एक्टर आपकी स्क्रिप्ट को, आपके लिखे हुए काम को पढ़ रहा होगा या आप उसको नरेट कर रहे होंगे, उस समय जो एक्सचेंज है एनर्जी का, वो दूर बैठ के नहीं हो सकता। उस समय जो दो लोगों के बीच में जो एनर्जी होती है, जो क्रिएटिव एनर्जी होती है, जो माहौल होता है, डिस्कशंस होते हैं, बहस होती है, आर्ग्यूमेंट होता है, वो बहुत ज़रूरी है।
जूही ने कितनी बार अपनी लाइफ में रिजेक्शंस फेस किए? इनिशियल जब आपका करियर शुरू हो रहा था, लोगों ने कहा होगा ना कि क्या आता है ऐसे, कहाँ से आई है, कौन है, हम तो नहीं जानते। ये सब एक आपके इर्द गिर्द मतलब रह गया या फिर आपने सोचा नहीं चलो जाने दो, आगे देखते हैं?
एक्चुअली पता है, ये ये बहुत बड़ा ये एम्बिशन नहीं था कि मैं फिल्म की राइटर बनूं या ऐसे बड़े बड़े काम आइडियाज़ आए। एडवर्टाइजिंग एक बहुत छोटी सी इंडस्ट्री है फिल्म इंडस्ट्री के सामने, वहाँ पे लिखते थे तो क्लाइंट्स आए दिन आपके आइडियाज़ रिजेक्ट करते हैं, तो वो रिजेक्शन से कोई प्रॉब्लम नहीं थी। ठीक है, आज ये आइडिया रिजेक्ट कर दिया, कल दस और आइडिया आ जाएंगे, इतनी हिम्मत आ गई थी कि एक आइडिया पकड़ के उसको बैठ नहीं जाते थे, क्योंकि अगर दिमाग में ये सोच आ सकती है तो दस और आ सकती है। मतलब इतना भरोसा है अपने आ, सोचने पे, अपने you know thinking capacity पे कि लिमिटेड नहीं है वो, आइडियाज़ की दुनिया लिमिटेड नहीं है, और जिस भंडार से निकला है एक आइडिया उससे पचास और निकल सकते हैं। तो आज आपको ये नहीं पसंद आया, कोई बात नहीं, हम कल दस और लेके आ जाएंगे। तो उसी माइंडसेट से फिल्म इंडस्ट्री में भी काम करना शुरू करा, लिखना शुरू करा। किसी ने अगर कहा भी कि ये लाइन बदल दो, हाँ ठीक है बदल देंगे, कुछ और अच्छा लिख देंगे। कभी ये लगा नहीं कि शुरुआत की बात कर रही हूँ मैं, क्योंकि तब खुद भी सीख ही रहे थे। पहली फिल्म जिसके डायलॉग्स लिखे थे शू बाइट, वो अभी तक रिलीज़ नहीं हुई है, लेकिन वो लिखते लिखते काफ़ी कुछ सीख लिया। फिर उसके बाद जब vickydonor आई तो आ, और किसी ने तो सुना नहीं था उसका आइडिया, खाली सृजित सरकार ने सुना था और उनको वो आइडिया पसंद भी आया, लेकिन एक्टर्स ने रिजेक्ट करा।
तो ठीक है, कोई बात नहीं, रिजेक्ट कर दो, क्योंकि हमको तो पता था वो ठीक है idea.
Somebody's loss is somebody's gain.
Exactly.
Juhi, जब आप डायरेक्शन के क्षेत्र में उतरेंगी तो मतलब मैं हमेशा से ही जानना चाहती हूँ कि स्क्रिप्ट के हिसाब से तो आप लोग एक्टर्स चुनते हैं, लेकिन कई बार वो स्क्रिप्ट रिजेक्ट हो जाती हैं, आपको मन मुताबिक एक्टर्स नहीं मिलते, जो सोच थी, जो कॉन्सेप्ट था, उसके हिसाब से वो स्क्रीन प्ले नहीं हो पाता है। तब आप किस तरीके से अपनी स्क्रिप्ट मॉडिफाई करेंगी, अपने जो डायरेक्शन में आपने जो सोचा है उसको मॉडिफाई करेंगी, या फिर ठीक है आज की डेट में ये एक्टर अच्छा कर रहा है, ये पॉपुलर है, उस हिसाब से चलेंगी? क्या आपकी सोच है, क्या थॉट प्रोसेस है?
सी, uh, क्या होता है कि स्क्रिप्ट लिखने में वक्त जो लगता है, सात आठ महीने, दस महीने, बारह महीने, साल, डेढ़ साल, जो भी, वो इसीलिए लगता है कि आप ठोक बजा के हर तरह से सोच के, हर पहलू सोच के आप लिखें। तो जब आप सब कुछ हर तरीके से सोच चुके होते हैं तभी आप उस स्क्रिप्ट को लॉक करते हैं कि यही है और मुझे यही बनाना है, क्योंकि आप पिछले दो साल से एक ही आइडिया पे, एक ही थॉट पे आप अपना सब कुछ इन्वेस्ट कर चुके हैं। और सब कुछ इन्वेस्ट करना मतलब आपकी जो लाइफ है, सोना, जगना, उठना, बैठना, खाना पीना, सब उसी आइडिया के इर्द गिर्द नाच रही होती है। आप एक लाइफ लीड कर रहे हैं लेकिन मन में, दिमाग में कुछ और चल रहा होता है, आपकी स्क्रिप्ट चल रही होती है। तो जब आप उसमें इतना कुछ लगा चुके हैं, आपको पता है आप क्या कर रहे हैं, तो जब स्क्रिप्ट जाती है एक्टर के पास और वो बोले ये नहीं ये, तो अभी तक का मेरा एक्सपीरियंस ऐसा ही रहा है, मैंने जिन लोगों के भी साथ कर, काम करा, उन्होंने ये कहा कि नहीं, स्क्रिप्ट यही है और यही शूट करेंगे। अगर बहुत ही अच्छे सजेशंस आए तो बात अलग है, क्योंकि कई बार जैसे इरफान खान जैसे एक्टर या मिस्टर बच्चन जैसे एक्टर्स, इनके पास इतना एक्सपीरियंस है लाइफ का और अपनी एक्टिंग का और अपनी कला का कि ये मूर्खता होगी मेरी कि मैं उनसे उनके सजेशंस ना लूँ, उनके बताए सजेशंस को मैं सोचूं ना, ये ये बहुत ही बड़ी गलती होगी। तो जब ऐसे लोग सजेस्ट करते हैं तो आप वापस जाते हैं अपने ड्राइंग बोर्ड पे, आप देखते हैं कि हाँ शायद अगर ऐसा कुछ करें, शायद ये बोल रहे हैं जो सच बोल रहे हैं। लेकिन आ, किस एक्टर को लेना है, आजकल ये चल रहा है वो लें, कमर्शियल सक्सेस के लिए फिल्म के लिए शायद वो ज़रूरी है, क्योंकि एटलीस्ट ये पता चलता है कि आजकल लोग किन एक्टर्स को देखना पसंद कर रहे हैं। लेकिन आयुष्मान तो फर्स्ट टाइम एक्टर थे, रोडीज कर रहे थे, यामी भी सीरियल्स में काम कर रही थी, पर एज अ फिल्म हीरोइन तो ये उनकी भी पहली फिल्म थी।
तो आ, कई बार होता है कि एक फ़िल्म का फेट होता है एक्टर का फेट होता है और वो right energy right people at the right time हो सकता है वो एस्टैब्लिश एक्टर हो हो सकता है वो बिल्कुल नए एक्टर्स हों।
ठीक है, ये आपका फेट ही था कि लखनऊ की बेटी होके आपने इतना बड़ा मकाम इस इंडस्ट्री में बनाया है और नाम रोशन किया है इस शहर का। बहुत बहुत शुभकामनाएं आपके डायरेक्शन के करियर के लिए और जो भी आज आपने यहाँ पर कहा और आगे के आपके करियर के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया जूही हमारे साथ जुड़ने के लिए।
Thank you thank you thank you धन्यवाद।
जोरदार तालियां हो जाएं जूही के लिए।
Thank you so much thank you
तो हम उम्मीद करेंगे कि आगे भी हमारे साहित्य कार्यक्रम में आप जुड़ती रहेंगी, सिर्फ लखनऊ ही नहीं अलग अलग शहरों में भी हो सकता है आपसे मुलाकात हो।
जी बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you.
एक बार फिर से तालियां हो जाएं। juhi chaturvedi हमारे साथ मंच पर थी।